दोस्तों, चाणक्य नीति के बारे में आज लगभग हर कोई जानता है। चाणक्य को महान ऐसे ही नहीं कहा गया है। उनकी कही बातें आज भी लोग अपने जीवन में उपयोग करते हैं। ऐसे करने वाले हमेशा खुशहाल जीवन व्यतीत करते हैं। सुखी जीवन के लिए आचार्य चाणक्य नीति की बातें बेहद ज़रूरी हैं। आज भागदौड़ में हम कई ऐसी बातें भूल जाते हैं जो बेहद ज़रूरी होती हैं और उनके बिना हम अपनों को न चाहते हुए भी ठेस पहुंचा देते हैं। ऐसे में चाणक्य नीति का अनुसरण करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आचार्य चाणक्य ने अपनी नीति में शादीशुदा जीवन को सुखमय बनाने के लिए भी कई बातें लिखी हैं। कई बार ऐसा होता है कि औरतें अपने पति से संतुष्ट नहीं होती और पति को इस बारे में पता नहीं चल पाता। आइए आपको बताते हैं, पत्नियां जब असंतुष्ट होती हैं तो क्या इशारा करती हैं। चाणक्य नीति में महिलाओं के ऐसे इशारों के बारे में बताया गया है जो वे असंतुष्ट होने पर करती हैं। इन इशारों को भांप कर कोई भी पति अपनी पत्नी को संतुष्ट कर सकता है। पत्नी की नाराजगी को दूर करने के लिए चाणक्य नीति की इन बातों का जरूर ध्यान देना चाहिए। बात कम करना। पत्नियों को बातूनी भी कहा जाता है। जब पत्नी बहुत खुश होती है तो अपने पति बहुत ज्यादा बात करती है। कभी तो पति को कहना पड़ता है कि बस करो, कितना बोल रही हो। अगर आपकी पत्नी भी बहुत बातें करती है और अचानक शांत हो जाए तो समझ जाइए कि वह असंतुष्ट है, यानी आपकी किसी बात से वह नाराज चल रही है। कम बात करना पत्नियों के असंतुष्टि बारे में इशारा करता है। ये संकेत मिलते ही आप अपनी पत्नी से बात करिए और जानिए कि वह किस बात से परेशान है। ऐसा करने से वह बात आपसे शेयर करेगी और फिर पहले की तरह हो जाएगी। हर बात पर गुस्सा आना। यह सब जानते हैं कि पत्नियों के लिए पति कितनी अहमियत रखते हैं। पत्नी अपने पति को कभी नाराज नहीं करना चाहती। ऐसे में अगर पत्नी आपसे झुंझलाने लगे यानी बात पर झगड़ा करे और गुस्सा करे तो समझ जाइए कि वो किसी न किसी बात को लेकर असंतुष्ट है। इस इशारे को ध्यान में रखकर आपका अगला कदम पत्नी को खुश करने के लिए होना चाहिए। बस अपने बारे में सोचना। पत्नियों के बारे में कहा गया है कि वे अपने पति के हर ज़रूरत का ख्याल रखती हैं।
अगर आपकी पत्नी अचानक आपसे दूरी बना ले या आपको लगे कि वो सिर्फ अपने बारे में सोच रही है और आपका ख्याल नहीं रख रही है, तो आपको समझ लेना चाहिए कि वह किस न किसी बात से असंतुष्ट है। हो सकता है कि वह आपकी किसी बात से नाराज हो। इसे ध्यान में रखते हुए आपको पत्नी से तसल्ली से बात करनी चाहिए। उसकी समस्या को समझकर उसकी परेशानी को दूर करना चाहिए। ऐसा करने आपकी पत्नी को संतुष्टि मिलेगी और वह फिर पहले की तरह आपसे प्यार करने लगेगी। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए।